प्रोस्टेट कैंसर् पुरुषों में होने वाली एक प्रमुक समस्या है जिसे पौरुष ग्रंथी के कैंसर के नाम से भी जाना जाता है प्रोस्टेट कैंसर एक गंफीर बिमारी है जो हर साल हजारों पुरुषों को प्रभावित करती है भारत में ये सबसे खतरनाख कैंसरों में से एक है ये मध्यम आयूवर्ग यानि 50 से 60 वर्ष से अधिक आयू के पुरुषों में देखने को जाधा मिलता है चालिस साल से नीचे के लोगों में ये बहुत ही कम देखा गया है नमस्कार मैं हूँ अनिता शर्मा और लेकर आई हूँ बातें सेहत वेहत के प्रोस्टेट कैंसर का इलाज क्या है? प्रोस्टेट कैंसर के कारण क्या है? प्रोस्टेट कैंसर की पहचान कैसे करें? जैसे तमाम सवाल हैं जो इससे पीडित लोगों के मन में उठते हैं या उन लोगों के मन में उठते हैं जिन्हें कहीं से भी इस बात का खत्रा होता है कि उन्हें प्रोस्टेट कैंसर हो सकता है प्रोस्टेट कैंसर क्या है ये समझने के लिए सबसे जरूरी है कि हम इससे जुड़ी कुछ जरूरी बातें समझें प्रोस्टेट कैंसर से जुड़े ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब जानने के लिए हमने बात की यूरोलोजिस्ट डॉक्टर शैलेश चंदर सहाय से तो सबसे पहला सवाल लेते हैं कि prostate cancer आखिर है क्या prostate को हम हिंदी में गदूत कहते है है या फिर इसको हम पॉरुष्क रन्थी कहते है ये सिर्पुरुषो में पाया जाता है और जब इसमें cancer उद्पन हो जाता है तो ये prostate cancer एक आज के समय में में बहुत ही common prostate cancer है इंडिया का and this is one of the leading cancer in India तो prostate cancer किस age group में होता है normally ये 50 से 60 साल के आसपास वाले मरीजों में होता है और 40-45 years से कम एज वाले पूरुशों में बहुत ही rarely होता है डॉक्टर अब जब आपने ये समझा दिया है कि ये cancer होता क्या है और ये कितना खतरनाख है तो सवाल ये ऊठता है कि इसके LAKSHN क्या है और कोई कैसे समझे कि उसे PROSCTREIT CANCER हो सकता है तो इसके लच्छनों में सबसे प्रोमुग जा लच्छन होते हैं औहो पशाफ से के विएसे नीन खराब होती है यह जो सिंटम्स और लच्छन होते हैं यह प्रोस्टेट के नॉमली बढ़ जाने में यह नॉन कैंसर बिमारियों में भी इस तरह के लक्षन आते हैं तो प्रोस्टेट कैंसर को डाइग्नोस कैसे किया जाता है डाइग्नोसिस करने के लिए सबस सकते हैं और एक ब्लट का टेस्ट इसको पी ऐसे कहते हैं यह तेस्ट हमें यह बताता है कि आपका पी से नॉर्मल रेंज में है यह से बाहर है अगर कोई भी शक होता है तो वैसे केसे से प्रोस्टेट की बैपसी की जाती है जिससे कि आप कैंसर की डियाग्नोसिस कंफर्म क को एक प्रस्टेट केंसर होता कियों है? इसके पीछे के कारण़ क्या है? तोכשיו Joshi, खुछ इस बारे में भी बताइए कि क्या की है कारण़ क्या हो सकते हैं? तो अगर मैं कहूं कि इस बिमारी में कोई dietary role है या नी तो there may be a possibility कि आपके खाने में जो आप खाना खाते हैं जैसे उसमें अगर alcohol की मातरा जादा है या फिर smoking करते हैं तो आपको इन बिमारियों का chance जादा होता है और ये बिमारी mainly hereditary मानी जाती है तो ये भी possible है कि 5-10% ऐसे patient होते हैं जिनमें ये familial होता है और family में run करता है out of 50 patients अगर हम 50 स्वस्त मरीजों का screening करते हैं तो पचास में एक में prostate cancer पाया जाता है तो this is very common nowadays लेकिन अब की जो test and diagnosis जो हमारे हैं उपलब्द हैं उनसे आप इन cancer को बहुत ही पहले ही टिटट कर सकते हैं जिसे इसका treatment treatment किन तरीकों से किया जाता है सबसे पहली चीज तो यह है कि अगर आपको कोई वी ऐसी बिमारी लग रही है अगर आपको लगता है symptoms आप immediately अपने urologist से संपर करें जब इसकी diagnosis बन जाती है तो फिर staging के हिसाब से इसमें treatment होता है तो there are different stages like stage 1,2 यानि early stage अगर आपको है तो इसमें cancer को पूरी तरह से body से निकाला जा सकता है by doing surgery इसमें कुछ operations होते हैं जिसको हम लोग radical prostatectomy कहते हैं यह operations दूरबींद की पद्धती से यानि laparoscopy से या robotic से भी किये जाते हैं जो कि एक बहुत minimal invasive surgery मानी जाती है और इसमें recovery बहुत fast होती है इसके अलावा other options जैसे hormonal therapy, chemotherapy और radiotherapy भी इसमें उपलब दें तो यह depend करता है कि मरीज हमारे पास कौन से stage में आते हैं उनके operability क्या है उसके हिसाफ से उनका treatment device किया आता है एक बहुत ही महत्वपून सवाल जो उठकर यहां आ रहा है वो यह कि क्या prostate cancer से बचाव भी किया जा सकता है कि आप पूरुष की नहीं बातों का ध्यान रखकर खुद को prostate cancer से बचा सकते हैं अगर इसे बचाव किया जा सकता है तो इसके बचाव के उपाय क्या हो सकते हैं सबसे important यह है कि आप अपना health check-up करें तो अगर आपकी उम्र 50 साल के आसपास है तो आपको साल में एक बार अपने body का test कराना चाहिए एक ultrasound एक serum PA से blood का test होता है हम इन चीजों से ही पता कर सकते हैं कि आपके शरीर में ऐसे कोई गंभी विमारी तो नहीं है चुकि अगर हमने इसको समय रहते हैं पहले treated कर लिया तो treatment बहुत easy है और आपकी longevity बनी रहती है लेकिन अगर कुछ ऐसे मरीज है जिनमें यह पता नहीं चल पाता है तो यह stage 3-4 में अगर आते हैं तो उसमें treatment ज़्यादा complicated होता है तो मैं चाहूँगा कि आपके घर में जितने भी आपके बुजूर्ग, आपके अंकल, पिताजी यह जो 50 साल, 60 साल के उपर उम्र वाले जो पुरुष हैं उनमें यह awareness फैलाएं और उनका एक बार health check-up साल में ज़रूर करना चाहिए जिससे कि अगर कोई ऐसी cancer वाली बिमारी उनके शरीर में हो रही है तो उसको हम जान पाएं और समय रहते treat कर पाएं तो यह थी prostate cancer पर पूरी जानकारी अगर आपके मन में prostate cancer को लेकर और सवाल हैं या आप किसी अन्य स्वास्थ्य समस्या पर हमसे सलाह या जानकारी चाहते हैं तो comment box में या नीचे दिये गए email ID पर अपने सवाल हमें लिखें health tips और जानकारी से भरे वीडियो के लिए NDTV सेहत वेहत को like और subscribe करें bell icon दबाना बिलकुल भी ना भूले